जय श्री कृष्णा LJ Talent में आप सबका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ ये kulfi शेप में mithai. यह mithai हमारे किचन में रखे हुए कुछ ही सामानों से बन के तैयार हो जाती है और इसे बनाने के लिए हमें सिर्फ पाँच मिनट लगता है और यह बहुत ही स्वादिष्ट mithai है और यह बनाने में बहुत ही आसान है। इसे बनाकर आप 10 से 15 दिन फ्रिज में रख सकते हैं। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस mithai को बनाने के लिए मैंने एक गिलास दूध लिया है। अभी इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर को दूध में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें एक भी लम्स वगैरह नहीं रहना चाहिए। अभी मैंने एक कटोरी सूजी लिया है। ये बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं हो तो आप नॉर्मल सूजी लें और उसको एक बार मिक्सी में चला लें। अभी इस सूजी को हम इस तरह से मीडियम आंच पर सूखा ही रोस्ट कर लेंगे। इसका कलर चेंज नहीं करना है। अभी मैंने इसमें एक चम्मच घी डाला है। आप इसकी जगह ऑयल भी डाल सकते हैं। अभी इसको इस तरह से एक अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी मैंने आधे कटोरी नारियल का पाउडर डाला है। इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखें, इस पूरे प्रोसेस को मीडियम आंच पे ही करना है। अभी मैंने एक कटोरी चीनी ली है। आप मीठा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। चीनी को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी मैंने जो ये दूध लिया था एक गिलास, वो आधा दूध इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूजी में दूध मिक्स हो जाने के बाद में ये बचा हुआ हमारा बाकी का दूध भी डाल देंगे और इस दूध को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस टाइम भी हमें आंच को मीडियम ही रखना है। और अभी flavour के लिए मैंने आधा चम्मच इलायची पाउडर डाला है। आप इसमें रोज़ वाटर या केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं। अभी इसको इस तरह से मीडियम आंच पर बराबर चलाते हुए गाढ़ा होने तक पका लेंगे। इसे सिर्फ एक दो मिनट लगता है गाढ़ा होने के लिए। लीजिए, ये हमारा डो एकदम अच्छे से गाढ़ा हो गया है। आप देख सकते हैं ये साइड से पैन को भी छोड़ दिया है। ये हमें इसी तरह का डो तैयार करना है। इसको एकदम ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। अभी आंच को बंद कर देंगे और इसको एकदम अच्छे से ठंडा होने देंगे। ये डो हमारा एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। अभी हाथ की मदद से इस तरह से इसको एकदम अच्छे से मसलते हुए चिकना बना लेंगे। अगर आपके हाथ पे ये चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा घी लें और फिर इस तरह से इसको मसलते हुए इसको एकदम अच्छा सा चिकना बना लें। लीजिए, ये डो हमारा mithai बनाने के लिए तैयार हो गया है। अभी इसके इस तरह से तीन हिस्से कर लेंगे और अभी एक हिस्से को इस तरह से लेकर एक बॉल जैसे तैयार करेंगे और इसको एक बार एक साइड में रख देंगे और बाकी के बचे हुए दोनों हिस्से लेंगे और इसमें अभी बारीक कटे हुए कुछ बादाम डाल देंगे, एक चम्मच टूटी फ्रूटी डाल देंगे और अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अभी पहले वाले हिस्से को लेंगे और इसमें एक चम्मच रूह अफ़ज़ा डालेंगे और एक दो बूंद रेड कलर डालेंगे और अभी इसको इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी तरह से मसलते हुए डो को इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लीजिए, ये हमारा रेड कलर का डो तैयार हो गया है और इसकी छोटे छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे। आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी जैसी आपके आकार को mithai चाहिए उसके हिसाब से बॉल्स तैयार करें। इसी तरह से सारी बॉल्स को तैयार कर लेंगे। ये हमारी बॉल्स सभी तैयार हो गई है। अभी हम वाइट कलर वाला डो लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा हिस्सा लेंगे और हाथ से इस तरह से गोल गोल बॉल जैसा बनाएंगे। फिर इसको इस तरह से थोड़ा सा लंबा करेंगे और नीचे से इस तरह से लंबा करते जाएंगे, यानी ये kulfi की शेप दे देंगे। खाली नीचे के हिस्से को इस तरह से लंबा करेंगे और अभी इसके ऊपर वाले हिस्से पर एक रेड वाली बॉल्स लगाएंगे और अंगूठे की सहायता से इसके ऊपर इस तरह से पूरा कवर कर देंगे ताकि ये निकले नहीं और इसके साथ एकदम अच्छे से चिपक जाए। और अभी इसको बराबर से एकदम अच्छे से सेट कर देंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप देख सकते हैं ये बहुत ही आसानी से ये हमारी kulfi बनके तैयार हो गई है। इसी तरह से दूसरी kulfi भी तैयार कर लेंगे।
अगर आपको इसी तरह से sooji की आसान mithai की recipe और देखनी है तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, मैं वहाँ लिंक दे दूँगी, आप उसे क्लिक करके और आसान recipe देख सकते हैं। इसी तरह से सारी kulfi को तैयार कर लेंगे। ये मैंने सभी kulfi को तैयार कर लिया है। अभी थोड़ा सा सूखा नारियल का पाउडर लेंगे और kulfi को इस तरह से नारियल के पाउडर में कोट कर देंगे।
इसके चारों ओर तरफ से इस तरह से अच्छे से नारियल का पाउडर लगा देंगे और अभी हाथ की मदद से इस तरह से अच्छे से इसको सेट कर देंगे ताकि नारियल का पाउडर इसमें अच्छे से चिपक जाए। और अभी इस तरह से एक icecream स्टिक लेंगे और इस kulfi में इस तरह से बीच में लगा देंगे। लीजिए, तैयार है ये हमारी स्वादिष्ट kulfi mithai. इसी तरह से बाकी बची हुई kulfi को भी हम तैयार कर लेंगे। ये गर्मियों के लिए बहुत ही स्पेशल kulfi mithai है, आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं, बच्चे बड़े ही चाव से इसे एंजॉय करेंगे। इसी तरह से सारी kulfi को तैयार कर लेंगे। लीजिए, ये मेरी kulfi सभी बनके तैयार हो गई है। अभी डेकोरेट के लिए मैंने थोड़ी सी मुखवास ली है, इस तरह से इसके ऊपर लगा देंगे या आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी लगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और पास वाले घंटे को ज़रूर दबाएं, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।